भदोही के नगर उद्योग व्यापार प्रतिनिधि मंडल के पदाधिकारी आज कलेक्ट्रेट पहुंचकर जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। दिए गए ज्ञापन में स्टेशन रोड पर आरसीसी रोड निर्माण और दोनों तरफ नाली का निर्माण तथा सीतामढ़ी से मुख्यालय तक सिटी बस चलाने की मांग की। नगर उद्योग व्यापार प्रतिनिधिमंडल के पदाधिकारी नगर अध्यक्ष श्रीकांत जायसवाल के नेतृत्व में कलेक्ट्रेट पहुंचे और डीएम को ज्ञापन दिया। व्यापारियों ने ज्ञापन के माध्यम से बरगदा हनुमान मंदिर से स्टेशन तक आरसीसी रोड का निर्माण करने एवं दोनों तरफ नाली का निर्माण करने की मांग की। व्यापारियों ने इसके अलावा सीतामढ़ी से मुख्यालय तक सिटी बस चलाने की भी मांग रखी। व्यापारियों ने कहा कि पड़ाव से स्टेशन तक सड़क निर्माण के लिए कई बार पत्र दिए जा चुके हैं, जबकि स्टेशन रोड की सड़क पूरी तरह से खराब हो गई है और जगह जगह गड्ढे हो गए हैं। नालियां न होने से सड़क पर पानी जमा हुआ है, जिससे आवागमन करने में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। व्यापारियों ने बताया कि इसी मार्ग पर दो विद्यालय हैं, जहां बच्चे प्रतिदिन जाते हैं। व्यापारियों ने बताया कि सिटी बस न चलने की वजह से लोगों को सीतामढ़ी ज्ञानपुर होकर मुख्यालय जाना पड़ता है। लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सिटी बस न होने से ऑटो चालक मनमाना किराया वसूलते हैं। स्ट्रीट बस के लिए भदोही से नितेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
आज हम लोग जिला अध्यक्ष घनश्याम दास गुप्ता जी के साथ भदोही के जिला अध्यक्ष हैं हमारे और उत्तर प्रदेश नगर उद्योग व्यापार प्रमंडल गोपीगंज की मैं नगर अध्यक्ष श्रीकांत जायसवाल, उपाध्यक्ष राकेश अग्रहरी। हम लोग आए हैं गोपीगंज पड़ाव बरगदा हनुमान जी से जो रोड गई है स्टेशन रोड की तरफ, उस तरफ जो सड़क है वो एकदम क्षतिग्रस्त हो गई है और दोनों तरफ नालियाँ नहीं है। नालियाँ न होने की वजह से वहाँ पे लोगों को आने जाने में काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं। जबकि दो दो स्कूल हैं, बच्चे छोटे छोटे बच्चे जाते हैं, यात्रीगण जाते हैं रेलवे रेलवे स्टेशन की तरफ, वहाँ काफ़ी संख्या में यात्री जाते हैं, आना जाना वो पूरा आवागमन भरपूर है वहाँ पे। लेकिन अभी कई बार हम लोग पत्रक दिए हैं इस विषय में, लेकिन अभी तक सुनवाई नहीं। आज उसी सिलसिले में फिर पत्रक देने आए हैं जिलाधिकारी महोदय। है कि जो है एक तो पहले सीतामढ़ी से और ज्ञानपुर होते हुए मुख्यालय के लिए सिटी बस चलाई जाए, इससे बहुत परेशानियां हो रही हैं। ऑटो वाले मनमानी तरीके से वो किराया वसूल कर रहे हैं, वसूली कर रहे हैं। सिटी बस चलाया जाए, ये भी मांग है। और प्लस जो है बरगदा हनुमान जी से स्टेशन रोड की तरफ दोनों तरफ नालियाँ और R C C C C road, यह मांग है हमारी।
नमस्कार। आभा मार्ट की तरफ से आप सभी को स्वतंत्रता दिवस, रक्षाबंधन एवं श्री कृष्ण जन्माष्टमी की ढेर सारी बधाई एवं शुभकामनाएँ। हमारे यहाँ आभा मार्ट में सभी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक सामान, किचन का आइटम, काकरी सामान, कपड़े और खाने पीने की सामग्री उचित मूल्य में प्रदान किया जाता है। अतः आप सभी से अनुरोध है कि आप हमारे प्रतिष्ठान में आएँ और एक बार सेवा का अवसर अवश्य दें। धन्यवाद।